सद्गुरु नमस्कार। श्राद्ध करने का क्या महत्व है?
जीवन की अभिव्यक्ति ऐसी है, आपके समझने के लिए मैं इसके दो हिस्से कर रहा हूँ, एक जीवन और एक भौतिक जीवन होता है। भौतिक जीवन की अभिव्यक्ति को देखें तो भौतिक जीवन ऊर्जा, जिसे आमतौर पर प्राण कहते हैं, उसकी पाँच बुनियादी अभिव्यक्तियाँ हैं। दस हैं, पर उससे जटिल हो जाएगा। पाँच बुनियादी अभिव्यक्तियाँ। इन्हें समान, प्राण, उड़ान, अपान और व्यान कहते हैं। मान लीजिए कोई डॉक्टर किसी व्यक्ति को देख रहा है और उसने एक निश्चित पल में घोषित कर दिया कि वो मर चुका है। अगले 21 से 24 मिनट में समान निकलने लगता है। इसका अर्थ है कि समान शरीर का तापमान बनाए रखने का काम करता है। पहली चीज ये होने लगेगी कि शरीर ठंडा होने लगेगा। 48 से 64 मिनट के बीच प्राण निकलता है। उसके बाद 6 से 12 घंटे के बीच उड़ान निकलता है। उड़ान निकलने से पहले तक ऐसी तांत्रिक प्रक्रियाएँ हैं जिनसे शरीर को फिर से जिंदा किया जा सकता है, मगर उड़ान के निकल जाने के बाद एक बहुत छोटी संभावना होती है, पर वो एक अव्यवहारिक संभावना है। सिवाय उसके उड़ान के निकल जाने के बाद शरीर को फिर से जीवित करना असंभव है। अगली चीज है अपान, ये 8 से 18 घंटे के बीच निकल जाता है। व्यान, जो प्राण की संरक्षक प्रकृति है, उसके बाद निकलने लगता है। वो 11 से 14 दिन तक निकलता रह सकता है, अगर वो एक सामान्य मृत्यु हो तो, यानी अगर कोई अधिक आयु से मरा, जीवन के कमजोर होने से गया, ऐसे व्यक्ति के लिए 11 से 14 दिन तक शरीर में कुछ प्रक्रियाएँ होंगी जिनसे पता चलता है कि जीवन का कोई तत्व बाकी है, जैसे नाखून बढ़ते हैं, चेहरे के बाल, इस तरह की चीजें देखी जा सकती हैं। अगर कोई दुर्घटना से मरा है या दूसरे शब्दों में जीवन के जीवंत होते हुए वो मर गया, जरूरी नहीं कि शरीर पूरी तरह कुचल चुका है, शरीर बचा हुआ है, उस जीव के स्पंदन 48 से 90 दिनों तक रहेंगे। तो उस समय तक आप उस जीव के लिए कुछ चीजें कर सकते हैं। आप उस जीव के लिए क्या कर सकते हैं? देखिए, मृत्यु होने पर यह होता है, मृत्यु का आपका अनुभव यह है कि कोई चला गया, पर उस व्यक्ति का अनुभव यह है कि उसने शरीर छोड़ दिया है, और क्योंकि वो शरीर छोड़ चुका है, अब आप उससे जुड़ नहीं सकते, आप उसे पहचान नहीं सकते, और अगर वो वापस आ जाए तो आप डर जाएँगे। जिनसे आपको प्रेम है, अगर वो वापस आ जाएँ तो भय होगा, प्रेम नहीं।
क्योंकि आपका संबंध या तो उनके शरीर से है या उनके चेतन मन और भावनाओं से। ये चीज़ें पीछे छूट गई हैं, शरीर पीछे छूट गया है और चेतन बुद्धि और समझदार मन पीछे छूट गया है। अब मन के रूप में ये सिर्फ़ सूचना का एक ढेर है जिसकी अपनी प्रवृत्तियाँ हैं। कुदरती प्रवृत्तियाँ जो एक निश्चित रूप में अभिव्यक्ति पाती हैं, समझदार मन नहीं है। जब समझदार मन नहीं होता, अगर आप सुखदता की एक बूंद ऐसे मन में डालें जिसके पास समझ की क्षमता नहीं है, बुद्धि नहीं है, तो ये सुखदता लाख गुना बढ़ जाएगी। अगर आप दुख की एक बूंद डाल दें तो वो दुख लाख गुना बढ़ जाएगा। ये आपके बच्चे की तरह है जिसके पास ज़रूरी समझदारी नहीं है, वो खेलने जाता है और नहीं जानता कि वापस कब आना है। जब तक वो थक नहीं जाता और खेलने की शक्ति नहीं बचती, तब तक वो खेलना चाहता है, क्योंकि उसके पास ज़रूरी समझ नहीं है कि ये जाने का समय है। इसी तरह ये एक चरम स्थिति है, वे बच्चों से कहीं आगे होते हैं, उनमें समझदार मन पूरी तरह गायब होता है। तो अब आप उनमें जो भी गुण डालेंगे वो लाखों गुना बढ़ जाएगा।
This is what is being referred to as hell and heaven.
इसे ही नर्क और स्वर्ग कहा जाता है। अगर आप एक सुखद स्थिति में होते हैं तो इसे स्वर्ग कहते हैं, अगर आप एक अप्रिय स्थिति में होते हैं तो उसे नर्क कहते हैं। ये भौगोलिक स्थान नहीं है, ये अनुभव के स्तर की सच्चाइयाँ हैं जिनसे शरीर से अलग हो चुका जीव गुजरता है। लेकिन ये करने की कोशिश करते हैं, आज उसे कितने अच्छे से किया जाता है या कितने हास्यपद तरीके से, वो एक अलग बात है, लेकिन इसका पूरा विज्ञान है कि अलग-अलग स्तरों पर क्या करना है। पहली चीज जो आपको देखनी चाहिए परंपरा है, पता नहीं मुंबई में अब भी करते हैं या नहीं, शायद नहीं, पर अगर कोई मरता है तो कुछ लोग होंगे जो सबसे पहले शव के पैर के अंगूठों को साथ बाँध देंगे। आप अभी ऐसा करते हैं या नहीं? हाँ, ये बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि पैर के अंगूठों को बांधना मूलाधार को एक तरह से कस देता है, जिससे वो जीव एक बार फिर शरीर में नहीं घुस सकता या घुसने की कोशिश नहीं कर सकता, क्योंकि वो जीव इस जागरूकता के साथ नहीं जिया है कि ये मैं नहीं हूँ। उसने हमेशा ये विश्वास किया ये मैं हूँ, हालाँकि वो बाहर आ गया है, वो शरीर में मौजूद किसी भी छेद के जरिए घुसने की कोशिश करता है, खासकर मूलाधार से, क्योंकि वहीं जीवन पैदा होता है और जब शरीर ठंडा होने लगता है तो इकलौती जगह जहाँ आखिर तक गर्माहट रहती है, वो आखिरी बिंदु हमेशा मूलाधार होता है। तो वो वापस जाने की कोशिश करता है। इससे बचने के लिए पहली चीज है पैर के अंगूठों को बांधना, ताकि ये कोशिश नहीं होगी, क्योंकि शरीर छोड़ने की प्रक्रिया के कई चरण होते हैं। पारंपरिक रूप से हमेशा ये कहा जाता है कि किसी के मरने के डेढ़ घंटे या अधिक से अधिक चार घंटे के अंदर शरीर को जला देना चाहिए, क्योंकि ये कोशिश चलती रहती है।
जीवित लोगों के लिए भी ये सच है। अगर आपका कोई बहुत प्रिय मर गया है, आप जानते हैं कि वो मर गया है, मगर आपका मन चालें चलने लगता है। शायद वो अभी उठकर बैठ जाए, शायद कोई चमत्कार हो जाए, शायद भगवान आकर अभी कुछ अच्छा कर दें। किसी के साथ कभी ऐसा नहीं हुआ है, मगर फिर भी मन ये खेल खेलता है क्योंकि उस व्यक्ति के लिए हमारी भावनाएँ हैं और यही उस जीव के लिए भी सच है जो शरीर से निकला है। वो भी मानता है कि वो अब भी शरीर में वापस जा सकता है। अगर आप इस नाटक को रोकना चाहते हैं तो पहली चीज़ है शरीर को जला देना, डेढ़ घंटे में। मगर उन दिनों गाँव में ये बताने के लिए कोई डॉक्टर नहीं होता था कि वो मर गया है। किसी को चिता पर लिटाकर आग लगाई तो वो आदमी उठकर बैठ गया, क्योंकि वो मरा नहीं था। ऐसी चीज़ें हो चुकी हैं, इसलिए समय को चार घंटे तक बढ़ाया गया ताकि ऐसी गलतियाँ ना हो। मगर जितनी जल्दी संभव हो शरीर को जला देना चाहिए। कृषि समुदायों के लोग दफनाने का फैसला करते थे क्योंकि वे अपने पूर्वजों और उनके शरीरों को उस मिट्टी में वापस डाल देना चाहते थे जो उन्हें भोजन देती थी। आपको समझना चाहिए कि हम ज़िंदा रहने के लिए खेती करते थे। उस ज़मीन से हमें भोजन मिलता था। उस ज़मीन के एक अंश को ही हमने इस शरीर के रूप में धारण किया है। तो वे इस मिट्टी को उसी मिट्टी में वापस डालना चाहते थे, कहीं और नहीं। आप हमेशा उसे अपनी ही ज़मीन में दफनाते थे, कभी किसी और की ज़मीन में नहीं, क्योंकि इसी ज़मीन से आपको भोजन मिलता था। आज आप हर चीज़ स्टोर से खरीद कर खाते हैं, आप नहीं जानते कि वो कहाँ से आ रही है, इसलिए अब दफनाना कोई अच्छी चीज़ नहीं है। उस समय एक निश्चित प्रक्रिया होती थी और उसे जल्द से जल्द करने के लिए हमेशा नमक और हल्दी डाला जाता था, ताकि वो तेज़ी से मिट्टी में मिल जाए। मगर शव को जलाना एक अच्छी चीज़ है, क्योंकि उससे बात खत्म हो जाती है। आप देखेंगे कि जब परिवार में कोई मृत्यु होती है, लोग रो पीट रहे होते हैं और तरह तरह की चीज़ें करते हैं। जैसे ही शव जलाया जाता है, लोग घर वापस जाते हैं, सब कुछ शांत होता है। कुछ समय तक कोई नहीं रोता, क्योंकि अचानक सच से सामना होता है, सब खत्म हो चुका है, खेल खत्म। ये सिर्फ़ आपके लिए नहीं है, ये उस अशरीरी प्राणी के लिए भी है जिसने अभी शरीर छोड़ा है, क्योंकि वो भी इस भ्रम में होता है कि वो वापस जा सकता है, वो रुक जाता है, जो एक अच्छी चीज़ है। और ये पक्का करने के लिए बहुत सी रस्में हैं कि आप किसी तरह उस विवेकहीन मन में मिठास की एक बूंद डाल दें, ताकि वो मिठास कई गुना हो जाए और वे आराम से रह सकें या अपने बनाए स्वर्ग में रह सकें। रस्मों के पीछे यही मकसद है, अगर सही तरीके से करें तो।